तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। आज की कहानी मुंबई से है। जुर्म की दुनिया की न जाने ऐसी कितनी कहानियां हैं जिसमें कई बार हमें चौंकाने वाली एलिमेंट्स, चौंकाने वाली चीज़ें मिलती हैं। मुजरिमों के, कातिल के दिमाग की जो सोच होती है, कई बार लगता है कि कैसे ये कहाँ से सोच आती है। और ख़ुद पुलिस जो ऐसे मामलों को हैंडल करती है, टैकल करती है, वो भी कई बार हैरान रह जाती है। क्या ये बात यकीन करने लायक हो सकता है कि कोई शख्स इंतकाम में इतना पागल हो बदला लेने के लिए कि वो पहले शादी करे, क्योंकि उसे किराए का कातिल नहीं मिल रहा है, और शादी करके फिर अपने पति के हाथ से कत्ल करवाए? अब इतनी दूर की प्लानिंग और सोच कौन कर सकता है? ये कहानी एक पुलिस वाली की है, एक कांस्टेबल की है, और चूंकि वो पुलिस में थी, कैसे कैसे उसके दिमाग में क्या-क्या आइडियाज़ आते हैं एक जुर्म को अंजाम तक पहुंचाने के लिए, ये कहानी उसकी बानगी है। बात 15 अगस्त की है, आज़ादी का दिन, पूरे देश में जश्न आज़ादी थी। इसी साल अभी 2 महीने 5 दिन के बाद पूरे हो जाएंगे, बल्कि एक महीना। 15 अगस्त रात 10:30 बजे के आसपास मुंबई में के पास कुर्ला रेलवे स्टेशन के करीब एक बस स्टॉप से थोड़ी दूर पहले एक शख्स सड़क किनारे लहूलुहान पड़ा मिलता है। कुछ आसपास के लो-, लोगों ने देखा जो चश्मदीद थे, तो उन्होंने देखा कि एक कार आई और बड़ी तेज़ी से उस शख्स को जो बस स्टॉप की तरफ जा रहा था पैदल, उसे टक्कर मारकर भाग गई। कुछ लोगों ने 100 नंबर पर पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस की टीम आई और उस घायल शख्स को अस्पताल ले गई, लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका। अस्पताल में उसकी मौत हो गई। उस शख्स की पहचान होती है अब शिवाजी सानप के तौर पर। शिवाजी सानप मुंबई पुलिस में हेड कांस्टेबल यानी हवलदार। अब शिवाजी की मौत हुई, चश्मदीदों ने देखा है गाड़ी ने टक्कर मारी। मामला बिल्कुल सीधा साधा रोड एक्सीडेंट का था, कहीं से कोई शक की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। पुलिस ने भी रोड एक्सीडेंट का केस दर्ज कर लिया। अब चूंकि एक मुंबई पुलिस के ही जो हवलदार उसकी मौत हुई है, तो पुलिस ने जो भी ज़रूरी चीज़ें थी वो भी की। और अब शिवाजी सानप के घर वालों को खबर देने की कोशिश की गई, खबर दी भी गई। इसी खबर देने के दौरान पता चला कि जब ये शिवाजी सानप जो हवलदार हैं, ये नेहरू नगर पुलिस स्टेशन में पोस्टेड थे मुंबई में, लेकिन इनका घर था पुणे में, और ये शख्स रोज़ाना अपनी ड्यूटी देने के लिए पुणे से मुंबई आया करता था, अलग-अलग ट्रेन और बस पकड़कर। ये पुणे से सबसे पहले पनवेल तक आता ट्रेन पकड़कर, फिर ये पनवेल से एक बस पकड़ता कुर्ला रेलवे स्टेशन के लिए, फिर ये कुर्ला पहुंचता और फिर कुर्ला से ट्रेन पकड़कर ये मुंबई पहुंचता और नेहरू नगर पुलिस स्टेशन अपनी ड्यूटी ज्वाइन करता। तो ये इसका रूटीन था। पुणे से पनवेल, पनवेल से कुर्ला, कुर्ला से नेहरू नगर पुलिस स्टेशन। पंद्रह अगस्त को भी ये ड्यूटी ख़त्म करने के बाद रात साढ़े दस बजे वापस पुणे जा रहा था और नेहरू नगर से ये कुर्ला पहुंचा था और कुर्ला से अब इसको बस पकड़कर पनवेल जाना था और पनवेल से पुणे, लेकिन कुर्ला के पास ही एक्सीडेंट में मौत हो गई। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर ली रोड एक्सीडेंट की। इसके बाद घर वालों को खबर दी गई। शिवाजी की पत्नी और उनके साला ये भागते हुए ये खबर सुनकर मुंबई पहुंचते हैं। मुंबई आने के बाद अपने पति की हालत देखते हैं, मौत हो चुकी थी। पुलिस उन्हें बताती है रोड एक्सीडेंट का केस है, लेकिन पत्नी और साला शक जताते हैं कि रोड एक्सीडेंट का केस नहीं, ये कत्ल हो सकता, तो आप जांच कीजिए। चूँकि एक पुलिस वाले की पत्नी थी और एक पुलिस वाले की मौत हुई थी, पुलिस ने भी कहा ठीक है आप अपनी शिकायत दे दीजिए। उन्होंने शिकायत दर्ज कर ली। उन्होंने कहा हम इसकी जांच करेंगे। हालांकि पुलिस को अब भी यकीन था कि ये मामला रोड एक्सीडेंट का है, तो पुलिस ने कंप्लेंट ले ली। अब पुलिस ने कहा कि चलो जांच करते हैं। तो पुलिस ने सबसे पहले शिवाजी के बारे में जानकारी इकट्ठे हासिल करनी शुरू की कि उस दिन क्या-क्या हुआ पंद्रह अगस्त को। पंद्रह अगस्त को पता चला कि ये नेहरू नगर पुलिस स्टेशन से रात को निकले। ये भी पता चला कि इन्होंने कुर्ला तक की ट्रेन पकड़ी लोकल, और कुर्ला से ट्रेन पकड़ने के बाद ये बस पकड़कर अब इन्हें अगले मंजिल तक पहुंचना था और फिर वहाँ से पुणे जाना था। तो पनवेल के लिए बस पकड़नी थी कुर्ला रेलवे स्टेशन के बाहर से, और उसी दौरान में बस पकड़ने के लिए बस स्टॉप तक जा रहे थे जब ये कार आई और कार ने टक्कर मार के घायल कर दिया, बाद में मौत हो गई। अब पुलिस ने कहा कि सीसीटीवी फुटेज का सहारा लेते हैं। नेहरू नगर से लेकर कुर्ला, कुर्ला से लेकर पनवेल और पनवेल के आगे जो भी जितने चीज़ें थी उसके सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू किया। फिर यह तय हुआ कि चूंकि नेहरू नगर से ये कुर्ला तक पहुंचा और पनवेल तक तो गया नहीं, तो वहाँ से वहाँ तक यानी कुर्ला तक जितने सीसीटीवी फुटेज हैं उनको खंगाला जाए। रेलवे स्टेशन, रेलवे स्टेशन के बाहर सारे ऐसे कैमरे मिले। कुल ढाई सौ सीसीटीवी फुटेज को खंगाला गया, कामयाबी मिली। ढाई सौ फुटेज को खंगालने के बाद आखिरी देखा पुलिस ने कि कुर्ला रेलवे स्टेशन से शिवाजी बाहर निकल रहे हैं और अब बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके बाद अब सड़क किनारे जो आजकल जगह जगह सीसीटीवी है, तो सड़क किनारे लगे एक सीसीटीवी कैमरे में एक और तस्वीर मिली और वो तस्वीर में शिवाजी बाकायदा सड़क पार करते हुए दिख रहे हैं और अचानक एक नैनो कार, लखटकिया कार जिसे हम लोग कहते हैं, चूँकि एक लाख में ये कार आई थी उस वक्त बड़े इसके हंगामा था, टाटा की ये कार, तो एक नैनो कार बड़ी तेज़ी से आती है और शिवाजी को टक्कर मारकर चली जाती है। रात करीब साढ़े दस का ये वक्त था।
और शिवाजी घायल गिर जाते हैं। अब पुलिस को पता चला पहली बार कि नैनो कार से एक्सीडेंट हुआ। पुलिस ने उस सीसीटीवी फुटेज को डेवलप कराया तो पता चला उस कार के अंदर दो लोग थे। फिर उनके चेहरे को भी थोड़ा सा साफ किया गया तो अब ये चेहरा पहचानने लायक था कि दो लोग कौन हैं। लेकिन जिस तरीके से कार ने टक्कर मारी, पहली बार पुलिस को लगा कि ये मामला आम एक्सीडेंट का नहीं है, इसके पीछे कोई साजिश। फिर उन्हें शिवाजी की पत्नी की बात याद आई कि शक था कि यह कत्ल हो सकता है। अब पुलिस ने इस मामले की जांच गहराई से करने का फैसला किया। लेकिन अभी ये जांच जा रही थी कि पुलिस को एक बुरी खबर मिली। पता चला कि इस जगह पे कुर्ला में जहां एक्सीडेंट हुआ उससे कुछ किलोमीटर की दूरी पर, कम से करीब पाँच किलोमीटर की दूरी पर एक नैनो कार बुरी तरह जली हालत में पड़ी मिली है। पुलिस वहां पहुंचती है, देखती है एक नैनो कार जली हुई है और पूरी तरह से जली हुई है, कुछ बचा ही नहीं उसमें। अब सवाल कि जिस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ वो गाड़ी अगले कुछ घंटों के बाद ही मौका वारदात से कुछ दूरी पर उसको जला दिया गया। ये इत्तेफाक है, ये फिर साजिश की कड़ी है। अब पुलिस को लगता है कि मामला कुछ गड़बड़ है। अब यहीं से पुलिस अपने मामले की तफ्तीश को आगे बढ़ाती है। जब तफ्तीश आगे बढ़ाती है तो फिर शिवाजी के बारे में सारी जानकारी इकट्ठा हासिल करती है और जब जानकारी निकालती है तो फिर एक नाम आता है, शीतल, उनतीस साल की एक मुंबई पुलिस की कांस्टेबल सिपाही। पता चला कि 2019 तक शिवाजी और शीतल ये दोनों नेहरू नगर पुलिस स्टेशन में एक साथ पोस्टेड थे। शिवाजी सीनियर थे, हेड कांस्टेबल, और शीतल कांस्टेबल। थोड़े दिनों के बाद दोनों में दोस्ती हो जाती है, दोनों करीब आते हैं। लेकिन फिर 2019 के ख़त्म होते होते अचानक दोनों में झगड़ा हो जाता है। झगड़ा होने के बाद शीतल शिवाजी के ख़िलाफ़ दो अलग अलग पुलिस स्टेशन में दो कंप्लेंट लिखाती है और दोनों कंप्लेंट छेड़खानी, मोलेस्टेशन और फिज़िकल अब्यूज़, इन सारी चीज़ों के थे। तो अब ये थाने में और सबको ही पता था कि ये दोनों कांस्टेबल हेड कांस्टेबल आपस में लड़ाई लड़ रहे हैं, आपस में इन दोनों की बनती नहीं है। तो दो कंप्लेंट थी, चूँकि दोनों कोलीग थे, पुलिस ने कंप्लेंट दर्ज करके जांच शुरू की, लेकिन इसमें कुछ हुआ नहीं। बात 2019 की है। तो पहली बार पुलिस को शीतल के बारे में जानकारी मिली कि ये झगड़ा हुआ और शीतल के रिश्तों को लेकर पुलिस वालों ने बयान दिए कि उन दोनों में पहले दोस्ती थी, फिर झगड़ा हुआ। पुलिस को लगा कि कहीं इस एक्सीडेंट से इसका कोई लेना देना तो है नहीं। तो पुलिस ने यह तय किया कि वो शीतल के मोबाइल फ़ोन और शीतल की सोशल मीडिया और उसकी ज़िंदगी में खामोशी से झांकने की कोशिश करेगी ताकि सच्चाई को बाहर ला सकें। अब इसके बाद पुलिस शीतल के तमाम सोशल मीडिया को खंगालना शुरू करती है। खंगालते खंगालते इंस्टाग्राम पर एक शख्स मिलता है जो शीतल का कभी दोस्त हुआ करता था, क्योंकि उसमें सारी जो चीज़ें थी उसमें यह था कि शीतल और ये इंस्टाग्राम पे दोस्त हुए, रिक्वेस्ट हुआ और उसके बाद दोनों करीब आए। फिर ये पता चला कि इन दोनों ने शादी भी कर ली और शादी के बाद पति गायब हो गया। अब पुलिस को ये बात बड़ी अजीब लगी। फिर पुलिस को ये लगा कि जो दो चेहरे मिले हैं नैनो कार में, कहीं से एक चेहरा वो तो नहीं है जो इस इंस्टाग्राम पे इसके दोस्त का है और हो सकता है कि इसी ने कत्ल किया हो। धनराज जाधव नाम था उस लड़के का जिसके ज़रिए इंस्टाग्राम पर शीतल की दोस्ती हुई थी। अब पुलिस ने जब धनराज का नाम आया, इंस्टाग्राम पे देखा, फिर पुलिस को पता उसका अता पता निकाला, पता चला वो तमिलनाडु में रहता है। मुंबई पुलिस की एक टीम तमिलनाडु पहुंची, धनराज को उठाकर मुंबई ले आई। उसे यही था कि जो नैनो कार में दो लोग थे उसमें से एक धनराज है, लेकिन जब पुलिस ने धनराज का चेहरा उन दोनों चेहरों से मिलाया तो चेहरा मिला ही नहीं। अब ये क्लियर हो गया था कि धनराज उस गाड़ी में नहीं था। तो फिर धनराज की कहानी क्या है और वो दो कौन है? तब पुलिस ने उन दो चेहरों को धनराज के सामने रखा, बोला कि तुम इनमें से किसी को पहचानते हो? तब धनराज जाधव ने बताया कि हाँ, इनमें से एक को मैं जानता हूँ। ये शख्स जिस सोसाइटी में शीतल रहती है, कांस्टेबल, उस सोसाइटी के सिक्योरिटी गार्ड का बेटा बेटा है और विशाल जाधव। अब जैसे ही ये पुलिस को पता चला, उसने विशाल को उठाया, विशाल से पूछताछ की और विशाल से पूछताछ करने के बाद एक ऐसी कहानी सामने आई जिस पे खुद मुंबई पुलिस भी यकीन नहीं कर रही थी। 2019 तक रिश्ते ठीक थे, आखिर में ख़राब हुए। दो कंप्लेंट लिखा है शीतल ने, उसके बाद पुलिस ने भी कुछ किया नहीं क्योंकि दोनों का आपस में झगड़ा था। अब इसके बाद लेकिन शीतल को बदला लेना था शिवाजी से और वो बदले के लिए पागल हो गई। बट वो कैसे मारे, क्योंकि वो पुलिस वाली थी और एक पुलिस वाले का कत्ल करना, उसको ये भी था कि वो इस कत्ल में उसका नाम ना आए। उसने इधर उधर सोशल मीडिया में झांकना शुरू किया, इंस्टाग्राम पे कई जगह अपने उसने प्रोफाइल बनाए और ऐसी एक इंस्टाग्राम पे उसकी दोस्ती होती है धनराज जाधव से। धनराज जाधव एक बस ड्राइवर था। दोस्ती के बाद दोनों मिलने के लिए बात करते हैं। धनराज इत्तेफाक से उस वक्त मुंबई में था। फिर दोनों की मुलाकात होती है और शीतल को इतना बदला लेने की बेचैनी और जल्दी थी कि बस मुलाकात के बाद वो सीधे प्रपोज करती, कहती तुमसे शादी करनी है और धनराज को भी लगा कि एक पुलिस वाली है और क्या चाहिए, और उसने शादी कर ली। उसे ये नहीं मालूम था कि शीतल क्यों शादी कर रही है।
शादी के ठीक पाँचवें दिन शीतल अपनी असलियत पर आती है और धनराज से कहती है कि एक शिवाजी नाम का हेड कांस्टेबल है, उसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है और उसका कत्ल करना है, लेकिन कत्ल ऐसा हो कि हादसा लगे। तुम एक बस ड्राइवर हो, तुम अगर रोड एक्सीडेंट में उसको उड़ा देते हो, मार देते हो तो कोई शक भी नहीं करेगा और रोड एक्सीडेंट में कोई सज़ा भी नहीं है ज़्यादा। धनराज एक सीधा साधा लड़का था, बस ड्राइवर था, ईमानदारी से अपनी ज़िंदगी चलाता था। वो शीतल की बात सुनकर घबरा जाता है। पहले तो टालता है, फिर कहता है कि देखो मेरे हाथों से ऐसे कत्ल नहीं हो सकता। शीतल उसको लगातार समझाती है, वो नहीं मानता। इतना प्रेशर उसके ऊपर डालती है, फिर धमकी भी देती है कि अगर तुमने नहीं किया तो मैं तुम्हें किसी भी झूठे मुकदमे में जेल भिजवा दूंगी, मैं पुलिस वाली हूँ। धनराज डर जाता है और एक रोज़ बिना बताए शीतल को चुपचाप तमिलनाडु अपने घर लौट जाता है। अब इधर शीतल को पता चला, शीतल ने फिर उसके ख़िलाफ़ ये कंप्लेंट डाल दी आईटी एक्ट में कि वो उसकी तस्वीरें और ये सारी चीज़ें पब्लिक उस पर डाल रहा है, लेकिन वो तमिलनाडु भाग गया। अब शीतल का सारा मकसद अधूरा रह गया। जिस मकसद के लिए उसने जानबूझकर एक शादी की ताकि पति को वो एक कातिल के तौर पर इस्तेमाल कर सके, वो पति शरीफ निकला, कातिल बनने को तैयार नहीं हुआ और शीतल को छोड़कर तमिलनाडु चला गया। अब शीतल फिर वहीं खड़ी हो गई जहाँ से शुरुआत थी। अब उसे लगा क्या करें, इंतकाम की आग धधक रही थी। तब उसने कहा किसी दोहरे मोहरे दूसरे मोहरे को फंसाया जाए। और इसी के बाद उसकी नज़र जिस सोसाइटी में रहती थी उसके सिक्योरिटी गार्ड के बेटे विशाल के ऊपर पड़ी। विशाल 18 साल का लड़का था, शीतल 29 साल की। उसने उसे झांसे में लिया, फंसाया, वो भी उसके बहकावे में आ गया। फिर उसने थोड़े दिनों के बाद जब इन दोनों के ठीक ठाक रिश्ते हो गए तब उसने कहा कि देखो एक हेड कांस्टेबल है, उसे रास्ते से हटाना है, लेकिन ये कत्ल एक्सीडेंट लगना चाहिए। 18 साल का नौजवान शीतल के इश्क में भी पागल, उसने हाँ कर दिया। उसके बाद उसने अपने एक और साथी जो तेलंगाना का था, चौहान, उसको इस साजिश के बारे में बताया, वो भी तैयार हो गया। तब उन्होंने कहा कि ठीक है, ये एक्शन की तरह लगना चाहिए। अब इन दोनों ने इसके बाद विश शिवाजी की रैकी करनी शुरू की। उन्हें पता था नेहरू नगर पुलिस स्टेशन से ही आता है, फिर कुरला पहुंचता है ट्रेन से, फिर कुरला से बस पकड़ता है, फिर इसके बाद ये आगे जाता है, फिर वहाँ से पुणे जाता है। तो सारे रैकी के बाद इन्हें लगा कि बेस्ट लोकेशन जो है वो कुरला स्टेशन से उतर कर जब ये बस पकड़ता है आगे जाने के लिए तो वहीं पे इसको मारा जा सकता है। तो कुरला से जब ये पनवेल के लिए ट्रेन पकड़ने जा रहा होता है तो ये बस के ज़रिए जाता है और इसकी छुट्टी का वक्त होता है रात को, तो अंधेरा भी होता है, सड़क पे ज़्यादा भीड़ भी नहीं है। तो जब ये कुरला रेलवे स्टेशन से उतरे और बस स्टॉप की तरफ बढ़े, उसी दौरान में सड़क के पास इसको गाड़ी से कुचल दिया जाए। अब ये होता गाड़ी कहाँ से लाएं, तो सत्तर हज़ार रुपये इन्हें शीतल देती है।
गाड़ी ख़रीदने के लिए सेकंड हैंड कोई भी, तो सबसे सस्ती गाड़ी इन्हें यही नैनो मिली, लकटकिया कार, सेकेंड हैंड इन्होंने कार ली, सारी रैकी हो गई। उसके बाद डेट फिक्स किया फिफ्टीन अगस्त 2021, वक्त वही रात से साढ़े दस के आसपास। पंद्रह अगस्त को साढ़े दस बजे ड्यूटी ख़त्म करने के बाद जैसे ही कुर्ला स्टेशन से बाहर निकलता है शिवाजी, ये पहले से ही मौके की ताक में थे, इन्हें मालूम था कि ये बस स्टॉप कैसे जाएगा, किधर से जाएगा, और वो जैसे ही सड़क किनारे पहुंचता है ये तेज़ी से कार लाते हैं और उसको उड़ाते हुए निकल जाते हैं, जिसमें उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद दोनों वहाँ से निकल लेते हैं। तो जब जिसने क़ातिल बनाने के लिए उसे पति बनाया, जब उसने उसकी पहचान कर ली, इसके बाद इन दोनों को उठा लिया गया। फिर विशाल जाधव और उसके दोस्त चौहान ने ये एक्सेप्ट किया कि हाँ, शीतल ने ये सब कुछ कहा था। फिर इसके बाद पुलिस के पास सारे सबूत भी थे, सुराग भी थे, गवाह भी थे, और आखिर में उन्होंने शीतल को उठाया और फिर शीतल ने एक्सेप्ट किया कि हाँ, ये कत्ल मैंने ही करवाया और इसकी वजह ये थी कि मुझे बदला लेना था। बदला लेने के लिए, इंतकाम लेने के लिए इस हद तक जाना और इस तरीके से बदला लेना। मुंबई पुलिस को जब पूरी कहानी पता चली और ये लगा कि ख़ुद अपने उनके महकमे की एक सिपाही और उसकी ये पूरी प्लानिंग उसके दिमाग की सोच थी, तो वो भी हैरान रह गए। तो एक हेड कांस्टेबल की मौत एक कांस्टेबल के दिमाग की उपज थी और इस कहानी की सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि कत्ल करने के लिए सुपारी का कातिल ढूंढने में उसे लग रहा था कि रिस्क है, किसी भी बाहरी, क्योंकि वो पुलिस में थी, उसे मालूम है कि अगर किराए के कातिल को लूँगी, पैसा दूंगी, कल को केस खुला तो वो मुंह खोल देगा। इसलिए वो चाहती थी कि कत्ल ऐसे शख्स के हाथ से कराए जो पकड़ा भी जाए तो उसका नाम न ले, और इसके लिए फिर उसे लगा कि किसी से शादी ही कर लो, और उसने शादी की। लेकिन पति नसीब देखिए कि कातिल बनने को तैयार नहीं हुआ, शरीफ निकला, और इस तरीके से फिर उसने दूसरे दो लोगों को पकड़ा और इस कत्ल को अंजाम तक पहुंचाया। ये कहानी मुंबई की थी। नीलेश पाटिल हमारे वहाँ के रिपोर्टर, उन्होंने बड़ी डिटेल में ये सारी कहानी भेजी थी। तो कई बार मैंने जो शुरू में कहा कि किस तरीके से इंसान के दिमाग जुर्म करने के लिए क्या-क्या सोचता है, ऐसे ना मालूम अपने करियर में मैंने देखे जिसमें मोडस ऑपरेंडाई, कत्ल करने के तरीके, जांच के तरीके, कई बार बहुत सारी चीज़ें आपको चौंका देती हैं। अब यहाँ पे भी मुंबई पुलिस के पास कोई सबूत नहीं था, क्योंकि जिस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ उस नैनो कार को पूरी तरह जला देना ये भी शीतल के दिमाग की उपज थी, क्योंकि उसे मालूम था बहुत सारे उसने केस के इन्वेस्टिगेशन में वो रही कि कहाँ कहाँ से सबूत मिलाए जा सकते हैं। अगर गाड़ी के ऊपर खून के धब्बे हों, गाड़ी का नंबर प्लेट हो, चेसिस नंबर हो, तो इन सबको मिटाने के लिए कैसे क्या करना है, ये सब कुछ उसने किया।
और फिर कार को पूरी तरह से आग लगा दी ताकि पुलिस के हाथ कुछ ना लगे। पंद्रह अगस्त को ये कत्ल हुआ था और 9 सितंबर यानी कि कल, तो करीब 25 दिन के बाद पुलिस इस कत्ल को सुलझाने में कामयाब रही। 25 दिनों तक पुलिस को लेकिन उलझा कर रखा एक सिपाही ने, एक लेडी सिपाही ने, कि ये कत्ल है या रोड एक्सीडेंट है। और पुलिस शुरुआत में इसको पूरा एक रोड एक्सीडेंट के तौर पर ही लेकर चल रही थी। वो तो अगर नैनो कार जली हालत में न मिलती, सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए पुलिस उस रात के तस्वीरें अपने पास अपनी आंखों से न देखती, तो शायद ये केस हमेशा के लिए, हमेशा के लिए एक रोड एक्सीडेंट के तौर पर ही दर्ज रहता, बंद होता। कोई ड्राइवर पकड़ा भी जाता तो शायद बेल आउट हो जाता, ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार महीने जेल में रहता। लेकिन पुलिस की तफ्तीश ने इस केस को खोला और कातिल जो है वो अपने अंजाम को पहुँचे। ये तीनों इस वक्त कब्ज़े में हैं पुलिस के, पुलिस कस्टडी में है। पुलिस अभी इनसे और पूछताछ कर सबूत इकट्ठे कर रही है और फिर इनके बाद इन्हें जेल भेजा जाएगा और जो भी इनका हश्र होगा वो आने वाले वक्त में होगा। तो ये थी कहानी, लेकिन कहानी ख़त्म करूँ उससे पहले आज बहुत सारी चीज़ें मैं नोट करके लाया हूँ, सिलसिलेवार आपको बताता हूँ। पहले तो हमारे crime tak फैमिली मेम्बर में से कईयों का बर्थडे है। उजाला विश्वकर्मा जी हैं, इनके पति पवन विश्वकर्मा जी ने भेजा है, उजाला जी का बर्थडे है, तो आपको बहुत बहुत जन्मदिन की शुभकामनाएं उजाला जी। ग्यारह सितंबर को है, ज़्यादातर लोगों का ग्यारह सितंबर को ही है। साक्षी लूथरा जी हैं और त्रिशार लूथरा, माँ बेटे दोनों का बर्थडे है ग्यारह तारीख को, और गौरव लूथरा जी ने भेजा है कैलिफोर्निया यूएस से, और ये सभी कहानियाँ सुनते हैं। तो Luthra ji thank you very much, और साक्षी जी और त्रिशार जी बहुत बहुत आपको जन्मदिन की बधाई, आप लोग हमेशा अच्छे रहें। संजीव भारत हैं, इनका भी जन्मदिन है, तो संजीव साहब बहुत बहुत बधाई आपको जन्मदिन की शुभकामनाएं। तो सोहेल राणा साहब हैप्पी बर्थडे, सालगिरह मुबारक, हमेशा आप अच्छे रहें, खुश रहें। डॉक्टर वेद प्रकाश हैं, इनका भी जन्मदिन है, डॉक्टर उमंग अखानी ने भेजा है, तो डॉक्टर वेद प्रकाश जी जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसके अलावा पायल सांघवी हैं, इनका जन्मदिन आज है, चेतन सांघवी जी ने भेजा है, इनके पति हैं, तो पायल सांघवी जी आपको भी बहुत बहुत जन्मदिन की बधाई। इसके अलावा एक आसिफ खान है नूह मेवात से, इनको बेटा पैदा हुआ है। अब मैं क्या बोलूँ आपको, लेकिन यह है कि मुझे वादा किया है इसलिए मेल भी लिखा था इनको। तो इनको एक बेटा पैदा हुआ आसिफ खान साहब, एक तो बहुत बहुत मुबारक आपको, और ऊपर वाला लंबी उम्र दे, सेहत दे अच्छी उसकी। और इन्होंने लिखा है कि मैंने उसका नाम शम्स रखा है। तो इतना प्यार देने के लिए दिल से आपका शुक्रिया, और हमेशा अच्छा रहे, लंबी उम्र पाए, और आपको बाप बनने पे बहुत बहुत मुबारकबाद।
इसके अलावा सुशील पाल जी हैं, इन्होंने एक मेल लिखा है बड़ा इमोशनल, इसलिए मैं इसका जिक्र करना चाहता हूँ। इनकी नीस हैं भतीजी आरुषि, और ये पिछले सात दिनों से हॉस्पिटल में एडमिट हैं, शायद गॉल ब्लैडर में स्टोन्स की कुछ प्रॉब्लम है। तो आरुषि कहानी बहुत सुनती है और मुझे जिस हिसाब से इन्होंने भेजा है, ज़्यादा उम्र नहीं होगी आरुषि की, तो ये हमेशा शम्स अंकल कह के बुलाती है। तो आरुषि मेरी यही दुआ है कि तुम बहुत जल्दी अच्छी हो जाओ, सेहतयाब हो और बस फटाफट हॉस्पिटल से निकलो, घर पहुंचो और अच्छे माहौल में ऐसी कहानी सुनती रहो। तो मेरा बहुत सारा प्यार तुम्हारे लिए और तुम तमाम दुआएं तुम्हारे लिए कि तुम जल्दी अच्छी हो जाओ। तो थैंक यू आरुषि तुम्हारे प्यार के लिए और सुशील पाल साहब ये मेल लिखने के लिए। इसके अलावा टोनी द ट्रेलर हैं, नाम अच्छा है इनका, शंघाई से। इन्होंने पहले ही कह दिया बारह सितंबर को इनका जन्मदिन है, तो टोनी साहब एडवांस में हैप्पी बर्थडे। लीलेश चौधरी हैं बेंगलोर से, थैंक यू मेल लिखने के लिए लीलेश। विशाल शर्मा हैं, ये एयर इंडिया 182 बॉम्बिंग की कहानी सुनना चाहते हैं। मुझे लगता है शायद मैंने सुनाई, अगर नहीं सुनाई तो ज़रूर सुनाऊंगा। इसके अलावा मिक्की सिंह हैं और दीपिका हैं ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया से, आपके प्यार के लिए भी थैंक यू. चंदन शर्मा हैं, ये पेड्रो लोपेस सीरियल किलर की कहानी सुनना चाहते हैं, ये शायद मैंने नहीं सुना, ये तो ज़रूर सुनाता हूँ चंदन साहब। उस्मान अंसारी हैं, अनिल यादव झज्जर से हैं, इन्होंने भी बड़ा मार्मिक मेल लिखा है। अनिल यादव साहब, मैं चाहता हूँ ऊपर वाला आपको हमेशा अच्छा रखे, खुश रखे। आपने जो लिखा, आपको क्या आपकी उम्र मुझे लग जाए, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं चाहूँगा। मैं चाहूँगा आप हमेशा अच्छे रहें, खुश रहें, लेकिन आपके प्यार के लिए दिल से शुक्रिया, गहराई से शुक्रिया। अमोल तौर हैं और ये एक तौर हैं बल्कि कोपाड़ी की स्टोरी सुनना चाहते हैं, मैं भी ढूंढता हूँ। विवेक भानु प्रताप सिंह हैं, सिंह मेंशन मैंने कहा था कि मैं कहानी सुनाऊंगा, ये नागपुर से है, तो विवेक भाई जल्दी सुनाता हूँ सिंह मेंशन धनबाद की कहानी। इसके अलावा वंश ठाकुर हैं, ये भोपाल भूत बंगला की कहानी सुनना चाहते हैं। मैंने भी परी कभी सुना नहीं है कि भोपाल में कौन सा वाला भूत बंगला इतना फेमस है, तो मैं इसको टटोलता हूँ, निकालता हूँ, फिर आप तक पहुँचाता हूँ। दीप दीपक कुमावत हैं, ये मंदसौर किसान आंदोलन जिसमें पाँच की मौत हुई थी, इन्होंने कहा आप आए भी थे उसे कवर करने, उसकी कभी कहानी सुनाइए। तो दीपक साहब मैं जल्दी कोशिश करता हूँ आपको सुनाऊँगा। तो आप तमाम लोगों का इस मेल के लिए, इतने सारे प्यार के लिए दिल से शुक्रिया। बाकी अफ़गानिस्तान की ख़बरें तो चल ही रही हैं, तालिबान की भी चल ही रही हैं, क्या होता आने वाले वक्त में पता चलेगा। और बस यही दुआ है कि आप लोग हमेशा अच्छे रहें, खुश रहें। हाँ, कोरोना के केस अभी पता चला कि फिर केसेस बढ़ रहे हैं, तो अपना ख्याल रखिए। वैक्सीन नहीं लगाई है तो ज़रूर लगा लीजिए, मैंने दोनों डोज़ लगा रखी है। और अभी भी एहतियात बरतने की ज़रूरत है, मास्क से अभी पीछा मत छुड़ाइए। भीड़ भाड़ वाले इलाकों में अगर बच सकते हैं जाने से तो ज़रूर बचिए। और बस अच्छे रहिए, मेरी हमेशा दुआ है। तो अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी और नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.